यमराज इस बात से परेशान है कि अचानक नरक लोक में धरती से मृत्यु के बाद इतनी बड़ी संख्या में आत्माएँ कैसे पहुँच रही हैं। दरअसल ये विषय नुक्कड़ नाटक के माध्यम से जबलपुर में उठाया जा रहा है, जहाँ यमराज, चित्रगुप्त और यमगणों की भूमिका अदा कर रहे कलाकार आम लोगों को कोरोना के प्रति जागरूक कर रहे हैं। बुधवार से जबलपुर में प्रशासन के सहयोग से कोतवाली इलाका जो कोरोना का हॉटस्पॉट बना हुआ है, वहाँ नाटक की शुरुआत हुई। हाथों में गदा धारण किए यमराज ने कोरोना को लेकर न सिर्फ चिंता जताई, बल्कि उससे बचने के उपाय भी बताए। अपने अपने घरों से लोग इस नाटिका का न सिर्फ लुत्फ उठा रहे थे, बल्कि कोरोना काल में जिंदगी कैसे जीना है, ये भी सीख रहे थे।
हम लोग आज से एक नुक्कड़ नाटक, छोटा सा नुक्कड़ नाटक तैयार किया गया है कोरोना वायरस के ऊपर। नाटक का नाम था कोरोना से डरो ना। और ये हमने पहली प्रस्तुति सराफा चौक में की है और इसकी प्रस्तुति पूरे शहर के अंदर जहाँ जहाँ पर हॉट स्पॉट्स हैं और जहाँ जहाँ पर सील किया गया है, वहाँ पर हम बताने जा रहे हैं कि लोग बाहर ना निकले, जिससे कि कारण लोग पॉजिटिव होते चले जा रहे हैं, फैलते जा रहे हैं। ये बीमारी छुआछूत की बीमारी है, सीधी सी बात करें तो ये एक दूसरे से छुए छुए ना, दूरी बना के रखें, यही इसकी बचाव है। बस हम इसके
नाटक की और एक क्या थीम है इसमें?
नाटक की थीम ये थी कि यमराज जो है वो बहुत परेशान हो जाता कि स्वर्गलोक में, नरकलोक में इतनी मौतें कहाँ से हो रही है, मुझे इतना बुलावा क्यों आ रहा है पृथ्वी लोक से। तो उस उस बेस पे हम लोगों ने तैयार किया कि यमराज तक परेशान हो गए इतनी मौतों को लेकर के। यमराज ने कहा कि महाभारत काल में, रामायण काल में और इतनी मौतें हमने आज तक नहीं देखी जितनी मौतें अभी 2020 में पृथ्वी लोक में देखी जा रही है।
नाम आप।
मेरा नाम संजय बहन पटेरिया है।